GST से क्या घबराना, साल भर की बात है। GST नीचे ये अपना जीडीपी नीचे गया वगैरह वगैरह बात आ जाती है कि विकास की गति धीमी हो गई डिमोनेटाइजेशन के कारण वगैरह वगैरह बात आती है। मैंने कहा जब मैं कोई अर्थशास्त्री तो हूं नहीं, मैं तो एक कथाकार हूं, लेकिन इतना समझता हूं कि जब ट्रेन में आप यात्रा करते हैं और ट्रेन ट्रैक चेंज करती है तो स्पीड थोड़ी कम करनी ही पड़ती है, होती ही है, नहीं तो डीरेलमेंट हो जाए। <laughs> तो एक पूरी अर्थव्यवस्था को बदलने की जो बात है तो थोड़ी गति भी धीमी होगी। और दूसरी बात कि आवाज भी ज्यादा करती है, तो आवाजें भी बहुत उठेंगी, पक्ष में विपक्ष में बहुत ज्यादा आवाज उठती है। मुख्य ही बात यह है कि आदमी कार्य कर रहा है, प्रधान सेवक राष्ट्र का, वो पूरी निष्ठा के साथ कर रहा है, उसको अपने लिए कुछ नहीं चाहिए। यदि इंसान इंसान है, ईश्वर कोई नहीं, यदि गलती भी हो जाए तो भी जो लोग देश के हित को सर्वोपरि रखकर सोचते हैं वो हमेशा यही कहेंगे, it's okay but we are with you. Sachin Tendulkar यदि मेरा फेवरेट खिलाड़ी है और मैं स्टेडियम में हूं तो सचिन तेंदुलकर से तो सेंचुरी से नीचे कोई एक्सपेक्ट करेगा ही नहीं, ऑब्वियसली, तो इनसे भी एक्सपेक्टेशन तो ज्यादा रहेगा ही। और गिनती की गेंद बाकी रह गई हो और सेंचुरी पूरी करनी हो, एक एक बॉल महत्वपूर्ण हो, और उस वक्त यदि किसी बॉल को अपना खिलाड़ी चूक जाए तो पूरा स्टेडियम यूं हाथ करके आ ऐसे उद्गार निकालेगा कि चूके, लेकिन स्टेडियम में सभी लोगों की भावना उसके साथ जुड़ी हुई होगी। हो सकता है कोई बोल चूक भी जाए, क्योंकि ईश्वर तो कोई नहीं है हम, लेकिन अगले की क्षमता में और अगले की निष्ठा में कोई शंका नहीं हो तो हम प्रार्थना यही करेंगे, क्योंकि वो जो कुछ कर रहे हैं वो केवल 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 राष्ट्र के लिए कर रहे हैं।